हलो एवरिवन मेरा नाम है असीस्टन प्रोफेसर नरेश कोरी और आप देखेरें मेरा यूटूब चैनल थर्मल एंजिनेरिंग लेक्चर सिरीज दोस्तों रडबली के नेक्स्ट यूनिट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है बायो गैस और बायो मास वैसे तो यह चैप्टर के बेजिक कंसेट आप लोग अपने स्कूल टाइमिंग में साइंस सब्जेक के अंदर पर चुके हो कि बायो गैस एनर्जी क्या होती है किस तरह से प्रोड्यूस किया जाता है और बायो गैस प्लांट किस तरह से वर्क करता है लेकिन फिर भी हम लोग इसके अंदर थोड़ा बायो गैस एनर्जी बेसी करली क्या है तो सबसे परला टापिक हमारे यह कि बायो मास जिस्क्तर से कमर्ट की जाती है तो बायो मास जिस्क्तरा से दुगता यह रोगोमास आप लोगों को भीजओन प्लांट से इनेमल से रल्र कि वोंढ को लोगवं सकती है थो वहाबु सकत निकालते हैं हमारा जो सॉलिड वेस्ट होता है जो हमारा लिक्विड वेस्ट होता है ठीक है उसके थुरू भी हम लोग बायो गैस एनरजी प्रोड्यूस कर सकते हैं हम लोग जानते हैं काव डंक का यूज करके भी हम लोग बायो गैस एनरजी का यूज कर सकते हैं तो यह अल कर सकते हैं यह basic fund है जो कि आप लोग ने पड़ा हुआ है तो यह biomass जो convert हम लोग करते हैं उसकी technology क्या क्या है तो उसको generally चार category में divide किया गया है physical method direct combustion जिसको आप लोग बोच सकतो incineration thermochemical method and the last one is biochemical method हमारे लिए इस chapter में important है incineration मतलब के direct combustion method तो direct combustion method के अदर basically क्या होता है देखो वैसे तो देखा जैए direct combustion का मतलब क्या होता है मतलब कर के incineration और combustion वैसे तो एक दूसरे के synonyms है मतलब के same word लेकिन डोनों के बीच का फरक ही है कि incineration के अंदर हम लोग ash का भी complete combustion इसी process कि जिसमें ash को भी आप लोगों को complete क्शलाइ नहीं हो रही है और लोगों कि और थे अपने sumerants इसा होता है घ्र फिर दूसरी चीज करें तो सॉलीड पस्टाय equival यह का एस गेस करते हैं लुट हम लोग उने सैंपरेचर हुआप्याी। प्रोसेस करेंगे और ऑक्सिडेशन करने के बाद हम लोग हीट प्रोडूस करेंगे यह जो हीट प्रोडूस हुई या तो फिर माल लोग के वाटर आप लोगों ने रखा है वाटर आप लोग वाटर का आप लोग स्टीम में कंवर्जन करोगे यह हीट प्रोडूस होने के बा वेस्ट इंसिनेरेशन प्लांट्स अर इंस्टॉल इं लार्ज सिटीज तो डिस्पोज ओफ अर्बन रिफ्यूस एंड जुनरेट एनरजी जनरल बड़े बड़े सिटीज के अंदर जो भी अपलोगों को वेस्टेज मिलता है प्लांट्स का है ट्रीस का है या किसी और चीज का है उसका हम लोगों का हम लोग अर्बन एरिया के अंदर डिस्पोज करते है और वहां पर फिर उसको इलेक्टिसिटी या तो फिर एनर्जी प्रडूस करने के लिए यूज किया जाता है एक दिन के अंदर थाउजन टन के जितनी वेस्टेज की आप लोगों को यूज करना है एनर्जी प्रडूस करने के लिए लेकिन एक चीज़ें आपर ध्यान में रखनी कि हम लोग जो फर्नेस का यूज कर रहें उसके अंदर एडिक्वेट अमांट की ही आर जानी जानी जादा आर नहीं बहुत कम अमांट के आर आप लोगों को सप्लाय करनी है आप लोगों को पुछा जा सकता है जिसमें से पहला टॉपिक जो की काफी इंपोर्टन है वह है एक्स्प्लेंविट नीज के फ्लोटिंग ड्रम जिसको आप लोग बोल सकते हो कॉंस्टन प्रेशर टाइप बायोगेस प्लांट वैसे होते ही आप लोग अपने स्कूल टॉपिक काफी चोटा है और चैप्टर भी काफी चोटा है और इजी आप लोग ने पढ़ा हुआ है वैसे तो डिफरेंट मोडल अवेलेबल है आज के जमाने में बायोगेस प्लांट के लिए ठीक है जो पॉपिलर मोडल इंडिया के अंदर है वो है खादी विलेज इंड बायोगेस फ्लांट एक मार्वोगों ऐसे मेंसलीकित बायोगेस प्लांट है कि फोटींस द्रों द्रम टायप बायोगेस प्लांट किस से किसीड बिछा क constructions भीそうですね का म इसेडेज्टिंड या सर्फिन के लिए and an outlet on the other side for removing digested slurry as you can see आप लोगों को दो टैंक दिख रहे है एक inlet tank है एक outlet tank है यहां से आप लोगों को digested slurry को बाहर निकालना है यहां पर हमारे wastage को हम लोग enter करवाएंगे मतलब one side for feeding slurry यहां पर हम लोग हमारे slurry को एंटर करेंगे यहां पर आप लोगों को digested slurry को बाहर निकाल देना है digested मतलब जो की completely wastage उसका use हो चुका है अब उसका कुछ नहीं हो सकता है उसको digested slurry गोल दे digested मतलब पच जाना जैसा हम खाना खाते हैं हमारा खाना पच जाता है उसकी energy हम लोगों को body में मिलती है और जो wastage होता है वो हम लोग निकाल देते ठेक है यह बिल्कुल उसी तरह से the movable gas gas holder is made of steel the gas holder is painted by anti-corrosion painting sorry, painting at least once a year एक साल के अंदर आप लोगों को उसको paint करना पड़ेगा ताकि corrosion, erosion effect ना है यहाँ पर हम लोगों को use करना है gas को move करवाने के लिए movable gas holder movable gas holder figure के अंदर नहीं दिखा अंदर का portion होता है metal floating gas folder movable gas folder इसी लिए जो भी gas produce होगे इसको हम लोगों को float करवा करगा हमारे required area तक लेकर के जाना है और यह steel का बना होता है और इसको आप लोगों को paint करना पड़ता है ताकि corrosion effect ना आए इसलिए this plant helps to achieve more consistent gas pressure which can be adjusted by regulating weight आप लोग वेट regulation method से इसको consistently use कर सकते हो मतलब कि maximum amount में energy इसमें से आप लोग produce कर सकते हो partition wall आप लोगो को दिख रहा होगा यह है partition wall जो की digester के बीच में रखेंगे मतलब यहाँ पर आप लोगों की slurry होगी और यह slurry digest होते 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 यहाँ पर जाएगी और उसका जो portion होगा हम लोग digested slurry यहाँ से बाहर निकालेंगे यह है आप लोगों का masonry work masonry मतलब के eat वाला structure ठेक है यह है आप लोगों का outlet water seal इसलिए कि जो heat produce हो रही है उसकी वज़े से यहाँ पर temperature जहाँ पर आप लोगों की gas store हो रही है वहाँ पर temperature maintain रखना है इसलिए water seal हम लोग रखेंगे bifurcation of a digestion chamber through a partitioning wall provides optimum condition for growth of acid formers and methane formers a requirement of pH values for this bacteria are different partition wall रखने का एक ही मतलब होता है कि जो भी अंदर chemical processes होने वाली है जिसकी वज़े से methane gas generate होगी उस methane gas को generate करने के लिए जो temperature आप लोगों का maintain होना चाहिए bacteria formation जो clearly आप लोगों का अंदर होने चाहिए इसलिए आप लोगों को partition wall रखना है कि एक portion के अंदर आप लोगों को क्या हो रहा है तो bacteria की formation जादा है मिलके acid की formation जादा है मिलके जहां चाहिए आप लोगों आपने methane gas को form कर पाऊगे ठीक इसलिए आप लोगों को partition wall रखना है तो यह construction हो गया और basic working हो गया इसको थड़ा और deep में समझते हैं इसलिए यह plant क्या होते हैं तो बहुत ही easily हम लोग use कर सकते हैं बायो gas generation के लिए floating gas holder builds gas pressure of about 10 cm of water column sufficient to supply gas up to 100 meter जो floating gas आप लोगों ने देखा यह holder यहाँ पर 10 cm of water जितना pressure generate होगा इसकी वज़े से क्या होगा तो आप लोग gas को supply कर सब्सक्राइब कर सकते हैं अप टो 100 meter length टेक है 100 meter तक की length तक आप लोग इसको easily float करा पाऊगा क्योंकि इतना pressure है यह आप पर इस gas holder के अंदर generate होगा that's why diameter of the digester of a gas plant range from 1.2 to 6 meter and its height varies from 3 meter to 6 meter general value याद रखना है gas pressure also forces out the spanned slurry through a sludge pipe यह जो आपकी sludge pipe है यहाँ से slurry को बाहर निकालने के लिए जो pressure generate होड़ा हो वो help करेगा the mild steel gas holders are prone to corrosion thus needs painting at regular intervals जो कि मैंने पहले बिला mild steel का use कर रहे है आप लोग gas generate हो रही है तो इसी बात है corrosion effect आने का चांसे होते है तो हम लोगों को इसी लिए क्या करना है तो पेंटिंग कर दे रहना है हमारे pipes को ताकि corrosion effect ना है problem overcame sorry this problem can be overcome or overcome by using fiberglass reinforced plastic FRP fiberglass reinforced plastic का अगर आप लोग यूज करोगा as a pipe sorry instead of steel as a pipe तो फिर आप corrosion effect से पस सकते हो advantages क्या क्या होंगे it gives higher gas production it works under constant pressure naturally higher gas production आप लोगों को maximum amount में gas का production मिलेगा it works under constant pressure naturally constant pressure पर भी यह काम करेगा there is no problem of gas leakage gas leakage की कोई problem नहीं है and there is no problem of mixing of biogas with external air external air के साथ में आपके biogas का कोई mixture ही नहीं हो क्या है अप लोगों के external air जो है वो अंदर body माने ही नहीं वाली है तो उसकी वज़े से क्या होगा there is no damage of explosion or dangerous of explosion तो explode होने को कोई chances ही नहीं है disadvantages क्या होंगे तो inner cell cost is high मतलब आपको इसको built up करना है तो काफी ज़्यादा क्या है मोट लगानी पड़ेगी there is loss of heat through metal gas holder heat के लॉस होने के चांसे ज्याद है क्योंकि metal gas holder का आप लोगों नहीं यूश किया तो metal heat पकड़ेगा और उसकी वज़े से heat loss होगी the outlet pipe is flexible it requires regular attention joblet की pipe होगी फ्लेक्सिवल होगी तो उसको क्या ध्यान देना पड़ेगा कि pipe आप लोगों की ज्यादा मोर्तों नेरी steady है के लिए its maintenance cost is high इसका maintenance cost होगा वो काफी हाई होगा दोस्तों यह था हमारे लिए floating drum type I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा अगर कोई question हो तो मुझसे जरूर कुछेगा next lecture में लोग इसकी last theory देखेंगे I hope कि आपको आज की theory में समझ माया होगा अगर कोई question हो तो मुझसे जरूर कुछेगा thank you so much